तुसार हत्या कांट, पहले अफरन उसके चंद घंटे के बाद उनकी हत्या कर दी गई, ऐसे में खासा बीटा के सरकों पर आक्रोस हुआ, आंदोलन किया गया, अगजनी की गई, लेकिन सबसे बड़ा सवाल जो यहां पर पट्टा के गर्दनी बाग धरडास्थल पर बैठे ह इन लोग का ये सवाल है, और सवाल ये कि पुलीस को किस तरह से ये लोग देखते हैं, पुलीसिया एक फिर से कटगरे में है, उनकी जाच कटगरे में है, आप क्या कहना चाहते हैं इन सारे मसले पर? इन साघे मसलों पर हम लोग यही कहना चाहते हैं कि पटना जिला के तुसार हत्याकांड में जो भी हत्यारा है उसको जो है सोफ़ासी की सजा हो SPD ट्राल चले, SPD चाल चलाकर के सरकार उसको जित्रा अबलम से अबलम हो फासी की सजा दे करवाई तो की गई गिरफतार भी किया गया तो फिर आज आप आंदोलन क्यों पर गिरफतार जो है जो मुख्य आरोपित है उसको अभी तक गिरफतारी नहीं हुई है अकेला जो है जो सिंगल एक यूट को गिरफतार किया गया है वो अकेले नहीं उसकी हत्या कर सकता था उसके साथ ये कौन सी गारी से गया उस गारी को अभी तक जो हसो ब्रांदगी नहीं की गई और उसके साथ कौन-कौन लोग है उसका अभी तक खुलासा नहीं हुआ है और पुलिस इस बात को जान बुझ करके छिपा रही है और वह अपने को इस तरह से छिपा रही है कि सिंगल जो हसो एक मुकेश कुमार पर आरोप लगा रही है जबकि उसके साथ मुकेश कुमार के साथ अन्य लोग भी है जो अन्य लोग है एक को गिरफतार भी पुलिस की थी जिसको आनरफानन में छोड़ दी दूसरी बात कि जिस गारी से तुसार को ले जा गया उस गारी का अभी तक आता पता नहीं चला नहीं अभी तक के जो इस केस के अंसांधन करता है और अंसंधन करता 161 में मिर्टक के परिवार के किसी भी ब्यक्ति का जो है सभी तक ब्यान नहीं लिए है और परहन के समय तो ल पुलीस की लेकिन उचित कारवाई नहीं की बहुत सारे अभी उसका उसमें सनलिप्त हैं घटना में वो सारे नहीं पकड़े गए मातरेक के मुकेश कुमार को पकड़ा गया जो उनके पुलीस जिकाडी उसी थाने में उनके पिता जी है तो इसे हमको तो नियाय मिलने ही रहा है और जब घटना घटी और अगर पुलिस कहती है कि उनका डेट बोडी है तो उसी जगा बीटा थाना से लेके कनहुली जहां घटना घटी है उससे लेके पटना आ जाती है पुलिस और हमको वहां के थानेदार ने कहा कि नेवरा ओपी में चलिये जब वहां गये तक कहते हैं कि और वहां वहां ले जाके रहते हैं आगे अगर वहां नहीं यह यह अगर वहां नहीं यह नहीं हम को फॉलीस हमारी शादनी कि वहां झेल你好 उरी वारका को मार नहीं शक्ता था वो लड़का काफे एक्टिव हा और यह जमान था यसलिए यह जो एक आदमी को कहते हैं कि इसी पकड़ लिया है वो कुछ नहीं है यह खाना पूरती पुलिस कर रही इसलिए मैं पुलिस से अपने बातों पर अरे रहेंगे जब कभी भी कोई बड़ी बारदात को अंजाम दिया जाता कि अपनी घटना घटती है तो अक्सर पुलिस को संदीक तरीके से देखा जाता और इस तरह का आरोप फिर से लग रहा है तुसार हत्याकान में चुकि तुसार का जिस समय अभरन पुलिस के पास गये थे लेकिन उन्हें भगा दिया गया लेकिन उसके बाद भी जब हत्याकान के बावजूद बस एक आरोपी को गिरफतार किया गया ऐसे में पुलीस की जो कारवाई है जो उनकी के गार इसाली है वो इन लोगों की नजरों में उदासीन है जिससे एक खा कि तासन के डिपोट